देश के अर्धसैनिक बल यानी केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल जहां भारत की सीमाओं की रक्षा करती है, वहीं ज़रूरत पड़ने पर हर प्राकृतिक या किसी दूसरी आपदा से भी नागरिकों को बचाती है। कोरोना के संक्रमण काल के दौरान भी देश के तमाम अर्धसैनिक बल अपनी मजबूती के साथ भारत की सेवा में लगे हुए हैं, चाहे वो सीमाओं की रक्षा करना हो या फिर देश के अंदर लोगों को खाना रसद पहुंचाने से लेकर और लोकल पुलिस की मदद करना हो। कंधे से कंधा मिलाकर सीएपीएफ के जवान इस संक्रमण काल के दौरान अपनी ड्यूटी को निभा रहे हैं। लेकिन इस बीच कई ऐसी खबरें आ रही हैं जिसमें केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को भी दखल देना पड़ा, यानी संक्रमण का लगातार बढ़ता हुआ फैलाव केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के बीच पूरे देश के लिए चिंता का कारण बन गया है। अभी तक जो जानकारी मिली है उसके अनुसार करीब 530 अधिकारियों और जवानों को इस संक्रमण ने घेर लिया है और इनमें सबसे ज़्यादा बीएसएफ यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, वो फोर्स जो जिम्मेदार है भारत की सीमाओं की पाकिस्तान और बांग्लादेश से रक्षा करने के लिए, उनको घेर लिया है। पिछले 24 घंटे में बीएसएफ के करीब 32 जवानों को इस संक्रमण से संक्रमित पाया गया है। कुल बीएसएफ में अभी तक 227 जवानों और अधिकारियों को ये रोग यानी ये संक्रमण हो गया, हो चुका है। इसके अलावा सीआरपीएफ, सीआईएसएफ, आईटीबीपी को भी ये संक्रमण किसी न किसी तरीके से प्रभावित कर रहा है और उनके जवान, जवानों को भी इस संक्रमण का कहीं ना कहीं शिकार होना पड़ रहा है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने इस विषय पर तमाम जो अर्धसैनिक बल हैं उनके महानिदेशकों को बुलाकर एक बैठक की और हर संभव मदद करने का उनको भरोसा दिलाया। साथ ही साथ केंद्रीय गृह मंत्री ने ITBP, Assam Rifles, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स बीएसएफ, सीआरपीएफ, CISF और एनएसजी, इन तमाम जो सात सीएपीएफ के अंग हैं उन तमाम डीजीज, डायरेक्टर जनरल यानी महानिदेशकों को बैठक के दौरान उनके जो पैरामिलिट्री फोर्सेस के कंट्रीब्यूशन की सराहना करते हुए कहा कि ये लोग कोरोना वॉरियर्स हैं और इनको यानी कि पैरामिलिट्री फोर्सेस को किसी भी तरीके से जो भी संभव मदद की ज़रूरत होगी, जो भी मदद केंद्र सरकार की तरफ से चाहिएगी, चाहे वो टेस्टिंग को लेके हो या क्वारंटीन को लेकर हो, वो सरकार उनको मुहैया कराएगी और इस तरह के प्रावधान, इस तरह के प्रयास किए जाने चाहिए ताकि यह बीमारी, यह संक्रमण इन अर्धसैनिक बलों के बीच और ज़्यादा अपने पैर ना पसार सके। गृह मंत्री ने तारीफ करते हुए कहा कि संक्रमण काल के दौरान अर्धसैनिक बल लगातार अपनी बेहतरीन ड्यूटी कर रहे हैं और कोरोना योद्धा के तौर पर जनता की सेवा में भी वो लोग अपनी सक्रिय भागीदारी निभा रहे हैं। कई जगह पर सीआरपीएफ, सीएसएफ और दूसरे अर्धसैनिक बलों के जवान रसद से लेकर भोजन तक भी जनता को, गरीबों, श्रमिकों को पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे में इन लोगों के बीच संक्रमण का फैलना पूरे देश के लिए एक चिंता का कारण है, जिसके निराकरण के लिए, जो संक्रमण को ख़त्म करने के लिए मोदी सरकार लगातार प्रयास कर रही है।